नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। अजीब संयोग है ना, एक व्यक्ति देश का सबसे अमीर आदमी है और दूसरा उसका भाई कर्जे के फांस में फंसता चला जा रहा है। अनिल अंबानी की बात हो रही है। अनिल अंबानी पर अभी एसबीआई ने तकरीबन कॉरपोरेट लोन का 1200 करोड़ रुपए उगाही करने के लिए NCLT में यानी नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में याचिका दायर की है। तो इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार परंजॉय गुहा ठाकुरता। तो ये पूरा मामला क्या है, पहले इसे आप बता दीजिए।
अजय धन्यवाद। तीन महीने से ज़्यादा तुम्हारे साथ मैं स्टूडियो में बैठा हूँ, धन्यवाद।
शुक्रिया। हाँ।
देखिए, हमारे अनिल अंबानी जी साठ साल की उम्र है। आज अलग अलग सूत्रों में खबर आया है, Press Trust of India, PTI, Bloomberg, इन्होंने कहा कि भारतवर्ष के सबसे बड़ा जो बैंक है, भारतीय स्टेट बैंक SBI, State Bank of India, एक याचिका नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल यानी कि राष्ट्रीय कंपनी का का जो एक तरह से वो कानून का न्यायाधिकरण, इस यहाँ पे इन्होंने एक याचिका पेश किया। उन्होंने कहा कि रिलायंस दो कंपनी है, Reliance Communications लिमिटेड और Reliance Infratel, ये दोनों कंपनी लगभग दो गारंटी इन्होंने दिया था और ये गारंटी बोलते हैं, ये गारंटी अभी खत्म हो गया। तो ये बोला कि ये थर्सडे के दिन 18 जून तक ये पैसा वापस दे दीजिए। तो विवाद यही विषय के ऊपर है, ये कंपनी को लोन दिया था या कोई, ये जो गारंटी है ये कंपनी है गारंटर या व्यक्तिगत है वो गारंटी है, इसीलिए विवाद है।
हम्म हम्म
क्योंकि अनिल धीरूभाई अंबानी जी का जो प्रवक्ता है उन्होंने कहा कि ये जो कर्ज है ये कंपनी ने लिया।
हम्म
बात अभी होगा कि ये तो व्यक्तिगत गारंटी इसमें आता कि नहीं, और उनका जो कहना है ये अभी NCLT इन्होंने राय कर गया और इसके बाद भी एक और है, अपीलेट है, या आप अपील कर सकते हैं।
हम्म हम्म
तो एक तरह से ये कर्ज का जो एक रेजोल्यूशन प्लान होते हैं, अनिल धीरूभाई अंबानी जी का कहना है कि ये जो कर्ज इन्होंने लिया है इसका समाधान के लिए कुछ एक योजना इन्होंने लिया जो बैंकों ने मान लिया एक समय।
हम्म
आज लग रहे कि भारतीय स्टेट बैंक और किसी तरह से सोच रहे हैं। तो अभी समय बताएंगे कि ये सचमुच एक व्यक्तिगत लोन या व्यक्तिगत एक कर्ज के ऊपर गारंटी है या कंपनी का जो कर्ज दिया था उसके ऊपर गारंटी है।
हम्म
ये विवाद का समाधान अभी ये NCLT यानी कि ये जो राष्ट्रीय कंपनी कानून का जो जो ट्राइब्यूनल है, जो न्यायाधिकरण है, ये सोच लेगा। और अगर यहाँ पे भी जो भी भारतीय स्टेट बैंक या अनिल धीरूभाई अंबानी, इन दोनों के बीच जो भी जि, जिसके खिलाफ भी जाते हैं ये NCLT का जो राय, वो इसके ऊपर अपील कर सकते हैं। NC N NCLAT, national company law appellate tribunal, यानी कि ये जो राष्ट्रीय कंपनी कानून है इसके ऊपर जो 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 न्यायाधिकरण है इसके ऊपर अपील कर सकते हैं। हाँ,
तो अगर मैं सरल शब्दों में कहूं तो बात यह है कि इंसॉल्वेंसी एक्ट के अनुसार जो NCLT बनी हुई है,
एक कोड बोलते हैं इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्टी बैंक्रप्सी कोड, यानी कि दिवालिया का जो जो अधिनियम है,
हम्म। हम्म अधिनियम है, उसके अंतर्गत जो NCLT बनी हुई है उसमें एसबीआई ने ये याचिका दायर की अनिल अंबानी के लिए कि जो आपने कर्ज लिया वो व्यक्तिगत गारंटी पर लिया, यानी कि आपने गारंटी दिया अपनी संपत्ति का कि भाई अगर मैं नहीं भुगतान कर पाऊंगा तो आप मेरे संपत्ति से उगाही कर लीजिएगा। एसबीआई ये दावा कर रही है और इनकी जो कंपनी दावा कर रही है, मतलब रिलायंस की तरफ से जो दावा किया जा रहा है वो कहा जा रहा है नहीं, ये कंपनी का कंपनी ने गारंटी दी थी। तो यही इस विषय को थोड़ा सा और मुझे मतलब
नहीं, देखिए इससे ज्यादा तो कानूनी स्तर से ये NCLT बताएंगे कि ये जो कर्ज, जो ये दो कंपनी यानी कि Reliance Communications लिमिटेड और Reliance Infratel लिमिटेड, दोनों भी कर्ज में एकदम डूबे हुए हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
इसका ये कर्ज का जो गारंटर, जो गारंटी देते कौन है, ये कंपनी है या कंपनी का जो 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 एक तरह से मालिक है, मुखिया है जो अनिल अंबानी, वो है।
मुखिया है,
ये यही यही है कानूनी विवाद है।
हम्म हम्म
और और मैं और और कुछ यहाँ पे जोड़ना चाहता हूँ।
हम्म
देखिए, सत्रह मार्च, वो ये लॉकडाउन का एक हफ्ते पहले, लंदन में एक कोर्ट, वहां पे एक जज साहब ने कहा, उसका जज साहब का नाम है डेविड वक्समैन, डेविड वैक W A K S M A N.
हम्म
ये एक और विवाद था। ये क्या था, यही कंपनी, इसमें एक कंपनी Reliance Communications ने 2012 में तीन चीनी बैंक से बयानवे दशमलव पाँच करोड़ डॉलर, जिसका कीमत समझ लीजिए साढ़े छह हजार करोड़ के भी ज़्यादा, वहाँ एक तरह से अनिल अंबानी का जो वकील था वो बोला मैं तो एकदम बैंकरप्ट हूँ, दिवालिया हूँ।
हम्म।
और ये भी बताया हमारा जो व्यक्तिगत संपत्ति है वो सिर्फ नौ मिलियन नौ मिलियन शून्य दशमलव नौ करोड़ अमेरिकी डॉलर, लगभग साठ पैंसठ करोड़ के आसपास, वो एक्सचेंज रेट के ऊपर निर्भर करते हैं। मगर हमारा जो लायबिलिटीज है, ये हमारा संपत्ति है, मगर हमारे जो लोगों को देना है, हमारे जो जो लायबिलिटीज है ये 2200 करोड़ से भी ज़्यादा है, यानी कि 30 करोड़ डॉलर से भी ज़्यादा है। और कहा कि हमारे पास कुछ पैसा नहीं है।
हम्म हम्म
तो उस समय जज साहब कहा कि आपका तो हवाई जहाज है, बड़ा आपका जहाज है, तो आप तो एकदम अमीर व्यक्ति है।
हम्म।
आप लोग भूल जाते हैं 2007 में फोर्ब्स ने कहा था भारतवर्ष में उसका भाई उससे थोड़ा सा ऊपर था, तीन नंबर स्तर में अनिल अंबानी जी थे।
हम्म।
वो एक लंबा कहानी है। और फिर जज साहब ने उनको बोला तुम्हारे पास पैसा नहीं है, तुम्हारा भाई से ले लो। और और जज क्यों ये कहा? क्योंकि 2019 लगभग अभी डेढ़ डेढ़ साल पहले एक भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने ये Reliance Communications को बोला कि एक स्वीडन का एक कंपनी है एरिक्सन, उनको आठ करोड़ अमरीकी डॉलर का जो मांग है तुम्हें देना ही पड़ेगा।
हम्म।
और ये भी कहा, ये भी कहा कि अगर आप पैसे नहीं दोगे तो आपको जेल जाना पड़ेगा। उसका वकील ने एकदम सुप्रीम कोर्ट का वहां का जो एक खंडपीठ तक चले गए थे और वो हार गए थे और उसको बहुत कम समय मिला था।
हम्म हम्म
और उस उस समय उससे कुछ पहले उनका भाई आ, मुकेश जी का बेटा का शादी का काम चल रहे थे। उस समय उनका बड़ा भाई Mukesh Ambani जी लगभग 600 करोड़ के आसपास बोला, हाँ हम दे रहे तुम्हें और तुम्हें जेल नहीं जाना पड़ेगा।
हम्म।
तो ये सुन के जज डेविड वैक्समैन उन्होंने भी कहा 17 मार्च को, भाई तुम भाई से ले लो। तो अनिल अंबानी जी का वकील बोला नहीं नहीं वो तो अलग बात है, एक ही बार मिला, ऐसा नहीं है कि वो बार बार मिल सकते हैं और हम बैंकरप्ट है। देखिए धीरूभाई अंबानी जब देहांत हो गए थे 2002 में, उसको दो साल के बाद दो भाई के अंदर एक विवाद शुरू हुआ, जबरदस्त विवाद विवाद।
हम्म हम्म।
इस विषय के ऊपर मैं किताब भी हमारा किताब
हाँ हाँ। हाँ मैं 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 वही कह रहा था कि बहुत दिलचस्प सवाल यहीं पर है कि एक व्यक्ति सबसे अमीर आदमी है भाई Mukesh Ambani, और दूसरा व्यक्ति कर्ज के फांस में फंसता चला जा रहा है, हमेशा खबरें आ रही हैं कि वो डूबता चला आ रहा है। और इन दोनों व्यक्ति की जो कहानी है उस पर आपने किताब भी लिखी है। मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा, gas wars crony capitalism and the Ambanis करके परंजॉय गुहा ठाकुरता ने किताब लिखी है। ये किताब अंग्रेजी में भी है, इसका हिंदी संस्करण भी है गैस की जंग नाम से, और इसका मराठी संस्करण भी है। कहने का मतलब ये, हाँ ये हाँ दो इसके और लेखक हैं, सहलेखक सुबीर घोष और ज्योतिर्मय चौधरी, और संपादन हिंदी में नीलम भट्ट ने किया है।
और हम हम तीन लोग मिलकर लिखे थे। हाँ, सुबीर घोष भी है, ज्योतिर्मय चौधरी, और और ये छह साल हो गया, छह साल से ज्यादा हो गया ये किताब।
और तकरीबन छह साल हो गया। और मतलब कि आप समझ जाइए कि अंबानी पर लिखी गई किताब है और क्रोनी पूंजीवाद और अंबानी बंधुओं का क्या साठ गांठ है, उस पर यह किताब पूरी लिखी गई है। तो मैं आपसे यही जानना चाह रहा था, यही दिलचस्प सवाल कि आखिरकार ऐसा क्या हो रहा है अंबानी बंधुओं के बीच और अनिल अंबानी के साथ कि वो कर्ज के फांस में फंसते जा रहे हैं, कर्ज से निकलते निकल नहीं पा रहे और बात यहाँ तक आ गई है कि आप अपने पर्सनल संपत्ति से हमारा लोन लौटाइए।
अजय, तुमने हमारा किताब का पब्लिसिटी कर दिया, बहुत अच्छा।
नहीं, पब्लिसिटी इसको नहीं, पब्लिसिटी नहीं है, सब आपका काम है और विषय है, विषय के अनुसार।
अरे अरे धन्यवाद धन्यवाद। सुनिए, छह साल पुराना हो गया किताब। चलिए, ये 2002 में जब धीरूभाई अंबानी देहांत हो गए थे, उनके विल नहीं छोड़ के गए थे कोई।
हाँ, will यानी कि वसीयत।
He didn't have a will. वसीयत, इंटरस्टेट बोलते हैं, कानूनी तर्क बोलते हैं, जो आदमी गुजर जाने के पहले कोई विल नहीं लिख के देते हैं वही है। तो दो साल के बाद लगभग एक ज़बरदस्त भाई के बीच एक झगड़ा चला गया और सारे मीडिया में आ गया, ये भाई वो भाई किस तरह से एक दूसरे के खिलाफ आरोप लगा रहे थे। फिर जून 2005 में उनका माँ कोकिला बहन जी बोला एक समझौता आ गया और अलग-अलग जो पूरा जो रिलायंस का जो साम्राज्य है उसको बांट दिया गया।
हम्म।
बोला Mukesh Ambani तुम तेल का रिफाइनिंग, तुम पेट्रोकेमिकल्स है, जो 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 कपड़े बनाते हैं पॉलिएस्टर फाइबर, ये सब तुम्हारे पास है और टेलीकॉम इनके पास था। ये ये बड़ा भाई पसंद नहीं किया था और फाइनेंशियल सर्विसेज।
हम्म।
तो जैसे हम लोग देखा कि ज़बरदस्त बड़ा भाई का जो हिस्सा था, जो Reliance Group का, वो ज़बरदस्त आगे बढ़ गया और हमारे अनिल भाई का एक के बाद एक विवाद में फंस गए।
हम्म। अनिल अंबानी।
और आप जानते हैं राफेल के केस क्या है, सब लोग कह रहे थे आ, ये जो हमारे फ्रेंच कंपनी है, जो डेसॉल्ट एविएशन है, फरासी कंपनी है, इन्होंने क्यों इतना बड़ा ठेका अनिल अंबानी जी को दिया, कंपनी तो कर्ज में नहीं, कर्ज में डूब रहे हैं।
हम्म। हम्म। अनिल अंबानी कभी उसने काम भी नहीं किया डिफेंस सेक्टर में।
और इसके विषय आप जानते हैं ज़बरदस्त एक राजनीतिक एक विवाद हो गया और राहुल गांधी नरेंद्र मोदी जी के बीच you know चौकीदार चोर है फलाना ठिकाना, ये आ, ये फिर आ, नारा लगा।
हम्म।
तो फिर देखिए ये जब समझौता हुआ 2005 में, उस समय एक था कि 10 साल के लिए आप दूसरे के जो इंडस्ट्री है, जो क्षेत्र में आप आगे कंपीट नहीं करेंगे, प्रतिद्वंदी। मगर वो तो अभी काफ़ी साल, अभी 5 साल ख़त्म हो गया। तो अब ये जो टेलीकॉम है, कम्युनिकेशंस में भी एक ज़बरदस्त झगड़ा चल रहा है। और आपने जैसे कहा, एक व्यक्ति अमीर है और भी अमीर हो रहे हैं, उनका जो फेसबुक के साथ एक बड़ा एक समझौता है, Jio पेमेंट्स बैंक आगे बढ़ रहे हैं और, और अरामको का साथ अभी समझौता ठीक तरह से नहीं, मगर राइट्स इशू दिया, वो, वो राइट्स इशू बहुत सारे विदेश से लोग आके निवेश किया, सिर्फ फेसबुक अकेले नहीं, आ, सिल्वर लेक और भी ऐसे विदेश से निवेशक, अबू धाबी का जो वहाँ का जो सॉवरेन अथॉरिटी, और ये बहुत बस इस समय इस विषय के ऊपर हम तीन तीन लेख हमारा आ गया है न्यूज़ क्लिक में, और भी लेख आने वाले हैं जो आपका दर्शक इस विषय के ऊपर पढ़ने चाहते हैं पढ़ सकते हैं।
हम्म। हम्म। अरामको। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो आपने बिल्कुल ठीक किया, एक भाई एकदम तीव्र गति से आगे बढ़ रहे और दूसरे भाई का स्थिति, आर्थिक स्थिति लगभग बहुत ही खराब है, जो खुद उनका वकील कोर्ट में कहते हैं I am bankrupt, हमारा दिवालिया हो गए।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
तुम्हारा हाथ नहीं मिला रहा हूँ, थैंक यू सो मच, धन्यवाद।
<laughs> ऐसी कोई बात नहीं। तो फिर मैं अंतिम अंत में बताते चलूँ आपको कि विषय अंबानी बंधुओं से जुड़ा है और जिसका नाम शायद सबने सुना होगा, और इनकी कहानी बहुत लंबी है और इन कहानी को अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी में लिखी गई किताब है गैस की जंग, क्रोनी पूंजीवाद और अंबानी बंधु, और अंग्रेजी में लिखी हुई किताब है gas wars, crony capitalism and the Ambani. और इसके साथ न्यूज क्लिक पर हमारे लिए क्रोनी कैपिटलिज्म और कैपिटलिज्म के जो अन्य शख्सियतें हैं इस देश में बड़े-बड़े, उन सब के बारे में परंजॉय लिखते रहते हैं, उसे पढ़िए। शुक्रिया, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।